नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल filmy vani पर। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं तेलुगु इंडस्ट्री के मेगा प्रिंस Varun Tej की, जिनकी गिनती आज के समय के मोस्ट हैंडसम एक्टर्स में होती है। Varun Tej को उनकी एक्टिंग, स्मार्टनेस, लुक और खासकर उनकी कॉमिक टाइमिंग के लिए जाना जाता है। Varun Tej को fidaa फिल्म के जरिए मेजर सफलता देखने को मिली। fidaa और tholi prema से ही इन्हें सुपर स्टारडम मिला और आज Varun Tej की गिनती तेलुगु इंडस्ट्री के अच्छे एक्टर्स में होती है। हिंदी ऑडियंस के बीच भी Varun Tej की अच्छी खासी पॉपुलैरिटी है। भले ही Varun Tej आज तेलुगु इंडस्ट्री के मोस्ट स्मार्ट हंक हों, लेकिन ये अपनी यंग एज में काफ़ी गोलू मोलू टाइप थे। इनका बॉडी वेट काफ़ी ज़्यादा हुआ करता था। जब भी ये हीरो बनने को कहते तो अक्सर ही परिवार के सदस्य टोंट मार देते। पवन कल्याण जो इनके अंकल हैं, उन्होंने इनसे सरकास्टिक वे में कहा था कि हीरो बनने से पहले अपनी शकल एक बार शीशे में ज़रूर देख लेना। खुद Varun Tej ने fidaa और tholi prema की सक्सेस के बाद ये बात बताई थी। दरअसल पवन कल्याण चाहते थे कि Varun Tej अपनी फिजिक और रूटीन पर थोड़ा फोकस करें। इसके चलते उन्होंने खरी खरी बात वरुण को सुनाई थी। इसके बाद Varun Tej ने खुद पर काम करना शुरू किया। फिल्मी पर्दे पर डेब्यू करने से पहले इन्होंने खुद को Fat to Fit किया और तगड़ी बॉडी बनाई। Varun Tej अपनी लाइफ अपने अकॉर्डिंग जीना पसंद करते हैं। ये सोशल मीडिया पर भी ज़्यादा एक्टिव नहीं हैं और अपनी लाइफ में थोड़ा प्राइवेसी मेंटेन करने की कोशिश करते हैं। हर मुद्दे पर इनकी खुद की भी एक राय देखने को मिलती है। एक मुद्दे पर इनके पिता चाहते थे कि Varun Tej इस पचड़े में ना पड़े, लेकिन वरुण का कहना था कि वे बिल्कुल भी शांत नहीं रहेंगे। दरअसल मेगा स्टार चिरंजीवी और नंदमुरी बालाकृष्णा की राइवलरीज की खबरें हमेशा से आती रही हैं। एक बार नंदमुरी बालाकृष्णा ने बोल दिया था कि पवन कल्याण कौन है वे उन्हें नहीं जानते। इस पर इनके पिता नागेंद्र बाबू का कहना था कि नंदमुरी बालाकृष्णा एक्टर नहीं बल्कि एक कॉमेडियन है। जब मीडिया ने वरुण से पूछा कि आपका इस पर क्या स्टैंड है, तो वरुण ने कहा कि उन्होंने देखा था वो वीडियो जहां पर नंदमुरी बालाकृष्णा ने उनके अंकल पवन कल्याण का मजाक उड़ाया था। अगर वो कर सकते हैं तो हम क्यों नहीं कर सकते। Varun Tej ने इस कोविड की सिचुएशन में 20 लाख रुपए डेली वर्कर्स और टेक्नीशियंस में डोनेट किया। वरुण खुद कोरोना पॉजिटिव हो गए थे और इनकी हालत काफ़ी ख़राब हो गई थी। इससे पहले भी ये 2019 में फ्लू का शिकार हो गए थे, जिसके बाद अगले 10 दिनों तक ये बिस्तर से उठे ही नहीं थे। ये हिल डुल भी नहीं पा रहे थे और पूरा टाइम बिस्तर में पड़े रहते थे। Varun Tej उस टाइम फेज को अपनी ज़िंदगी का सबसे बुरा फेज बताते हैं। 2019 में ये एक मेजर एक्सीडेंट से भी बचे थे। लकली Varun Tej को कोई चोट नहीं आई थी। दोस्तों Varun Tej काफ़ी चूजी हैं और ये टाइम टाइम पर अलग तरह के प्रोजेक्ट्स को साइन करते हैं। हालांकि ये अलग बात रही कि इन्हें रूटीन फिल्मों से ही सफलता देखने को मिली। क्रिटिक्स भी वरुण के फिल्म सिलेक्शन को काफ़ी ज़्यादा अप्रिशिएट करते हैं। वैसे इनका पूरा नाम है कोनिडेला Varun Tej.
इनका जन्म 19 जनवरी साल 1990 को हैदराबाद, आंध्र प्रदेश में हुआ, जो अब तेलंगाना के अंतर्गत आता है। इनके पिता का नाम है नागेंद्र बाबू और इनकी माता श्री का नाम है पद्मजा। इनके पिता भी एक जाने माने एक्टर और प्रोड्यूसर हैं। इन्होंने अपने भाई मेगा स्टार चिरंजीवी की तरह बतौर लीड हीरो करियर की शुरुआत जरूर करी, लेकिन इन्हें कभी वो सफलता देखने को नहीं मिली जो इनके भाई चिरंजीवी और पवन कल्याण को मिली। नागेंद्र बाबू को आज एक अच्छे सपोर्टिंग एक्टर के तौर पर जाना जाता है। वहीं इनकी माता श्री एक गृहिणी है। Varun Tej कुल दो भाई बहन हैं, जहां निहारिका इनकी छोटी बहन है। ये भी एक एक्ट्रेस हैं जिन्होंने ओका मनासू, सूर्यकांतम और सायरा नरसिम्हा रेड्डी जैसी फिल्मों में काम किया। इसके अलावा रामचरण, अल्लू अर्जुन, साई धर्म तेज, वैष्णव तेज और अल्लू सीरीज जैसे तेलुगु इंडस्ट्री के नामी एक्टर्स इनके कज़न ब्रदर हैं। खैर, इन दोनों भाई बहनों की स्कूलिंग भारतीय विद्या भवन जुबली हिल से शुरू हुई। आगे चलकर इनका एडमिशन सेंट मैरी कॉलेज में कराया गया, जहां से इन्होंने अपना ग्रेजुएशन कंप्लीट किया। जब Varun Tej 10 की उम्र में थे तभी इन्होंने एज अ चाइल्ड आर्टिस्ट अपना डेब्यू कर लिया था। ये अपने पिता की फिल्म हैंड्स अप में नजर आ चुके हैं। ये अपने अंकल चिरंजीवी और पवन कल्याण की फिल्मों को देख देख कर बड़े हुए और पवन कल्याण को अपना रोल मॉडल मानते हैं। आगे चलकर इन्हें एक्टिंग का शौक हो गया। ये दिन भर अपने अंकल की नकल किया करते। जैसे जैसे ये बड़े होते गए इनकी चॉइसेस बदलने लगी। घर में इतने बड़े बड़े एक्टर थे, लेकिन वे सब इनको आम जैसे लगते। अब ये प्रभास के बहुत बड़े फैन बन चुके थे, एज वेल एज चिरंजीवी और पवन कल्याण के तो हमेशा से फैन थे ही। इनका पूरा बचपन रामचरण और साई धर्म तेज के साथ शरारतें करते हुए बीता। Varun Tej अपनी क्लास के एक ब्रिलियंट स्टूडेंट थे और ये अपने समय को काफ़ी वाइजली इन्वेस्ट करते थे। आज भी Varun Tej नंबर वन या नंबर टू की रेस में खुद को नहीं ले जाना चाहते। वे बस इतना चाहते हैं कि वे बेहतर काम करें और कर भी रहे हैं। साल 2013 के आसपास जब Varun Tej बतौर लीड हीरो अपना डेब्यू करने के लिए तैयार थे, उस समय तक परिवार के सभी लोग बड़े एक्टर्स की गिनती में आते थे। सभी ने Varun Tej को एक अच्छा लॉन्च देना चाहा। पहली फिल्म के लिए श्रीकांत अडाला को डायरेक्टर के तौर पर फाइनल किया गया, जिन्होंने महेश बाबू के साथ सबसे बढ़कर हम नाम की एक ब्लॉकबस्टर फिल्म बनाई थी। फिल्म का टाइटल मुकुंडा रखा गया। वरुण के साथ पूजा हेगड़े भी थी। फिल्म का टाइटल मुकुंडा रखा गया। रिलीज के साथ ही फिल्म को मिक्स रिव्यू मिले। फिल्म की कहानी और स्क्रीन प्ले में बिल्कुल भी दम नहीं था। फिल्म एवरेज रही और उसी के साथ Varun Tej की परफॉर्मेंस को भी एवरेज बताया गया। 2015 में Varun Tej ने कुछ अलग ट्राई किया। इन्होंने कंचे नाम की रोमांटिक वार फिल्म से अपनी वापसी करी। ये एक ऑफ बीट प्रोजेक्ट था। रिलीज के साथ ही फिल्म की खूब तारीफ हुई। सभी क्रिटिक्स ने फिल्म को भर भर के रेटिंग दी और ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर प्रॉफिटेबल रही। फिल्म को बेस्ट फीचर फिल्म का नेशनल अवार्ड मिला। Varun Tej को इस फिल्म से पहली बार कमर्शियली सफलता देखने को मिली। ये अपनी चॉइसेस और एक्टिंग से खुद को एक अच्छा एक्टर प्रूव कर चुके थे। इसी साल इनको दिग्गज डायरेक्टर पुरी जगन्नाथ के साथ काम करने का मौका मिला, जिन्होंने पोकरी और बिजनेसमैन जैसी तगड़ी फिल्में बनाई थी। ये फिल्म थी लोफर।
इस फिल्म को काफ़ी हाई बजट के साथ बनाया गया था। लोगों को इस फिल्म से काफ़ी उम्मीदें थी, मगर फिल्म को काफ़ी खराब रिव्यू मिले। इस फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर अंडर परफॉर्म किया और ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर फ्लॉप रही। Varun Tej ने अगले साल किसी भी फिल्म में काम नहीं किया। एक लंबे गैप के बाद इन्होंने 2017 में मिस्टर मूवी से कमबैक किया। इस फिल्म को रेडी, किंग, डूकड़ू और बादशाह फेम डायरेक्टर श्रीनू वैतला ने डायरेक्ट किया था। एक तरह से देखा जाए तो शुरुआती चार फिल्मों में से तीन फिल्में बॉक्स ऑफिस पर कुछ खास परफॉर्म नहीं कर पाईं। एक आउटसाइडर को कभी इतने मौके ना मिलते। खैर, Varun Tej की पांचवी फिल्म साल 2017 में रिलीज हुई। ये एक रोमांटिक कॉमेडी फिल्म थी जिसका नाम है fidaa. यहाँ Varun Tej के साथ साई पल्लवी भी नजर आई। ये बीते कुछ समय की सबसे खूबसूरत फिल्म बन पड़ी थी। मात्र 13 करोड़ के बजट में बनी इस फिल्म ने 90 करोड़ की कमाई करी। ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर डबल ब्लॉकबस्टर रही और Varun Tej के करियर की ब्रेक थ्रू फिल्म मानी गई। फिल्म से Varun Tej को वो सफलता मिली कि इनकी गिनती बड़े एक्टर्स में होने लगी। आज इस फिल्म को कल्ट स्टेटस मिल चुका है। ये फिल्म तेलुगु ऑडियंस के लिए हम आपके हैं कौन जैसी फिल्म बन चुकी है। टीवी पर इस फिल्म को जबरदस्त टीआरपी देखने को मिली। इवन थिएटर्स में रिपीट ऑडियंस जाती हुई दिखी। फिल्म के हिंदी डब वर्जन को भी खूब पसंद किया गया और इसी के चलते हिंदी बेल्ट में Varun Tej काफी पॉपुलर हो चुके हैं। इतनी बड़ी सफलता के बाद Varun Tej के नेक्स्ट प्रोजेक्ट पर सभी की नजरें थीं। इनकी 2018 की पहली फिल्म थी tholi prema. इस फिल्म में Varun Tej के साथ राशि खन्ना भी थी। फिल्म रिलीज हुई और इस फिल्म ने तेलुगु बॉक्स ऑफिस पर लगभग 45 करोड़ की कमाई करी। इस फिल्म को महज 12 से 15 करोड़ के बजट पर बनाया गया था। Varun Tej की इस फिल्म को भी खूब पसंद किया गया और ये फिल्म भी बॉक्स ऑफिस पर सुपर हिट रही। 2018 में ये तेलुगु भाषा की science fiction adventurous film Antariksham 9000 kilometre per hour में नजर आए। ये एक तरह का नया प्रोजेक्ट था। फिल्म को 25 से 30 करोड़ के हाई बजट के साथ बनाया गया। Varun Tej के इस प्रोजेक्ट से भी सभी को काफी उम्मीदें थीं, मगर ये फिल्म भी बॉक्स ऑफिस पर ज़्यादा अच्छा परफॉर्म नहीं कर सकी। फिल्म को बिलो एवरेज की वर्डिक्ट मिली है। साल 2019 में ये विक्ट्री वेंकटेश के साथ F2 fun and frustration में नजर आए। अनिल रविपुड़ी के डायरेक्शन में बनी ये एक बेहतरीन कॉमेडी फिल्म निकल कर आई। 30 करोड़ के बजट में बनी इस फिल्म ने 27 करोड़ की कमाई करी और ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर डबल ब्लॉकबस्टर रही। इस फिल्म से Varun Tej को एक बड़ी सफलता हाथ लगी। ये फिल्म Varun Tej के करियर की हाईएस्ट ग्रॉसर फिल्म बन गई और इस फिल्म ने Varun Tej की कॉमिक टाइमिंग को काफ़ी ज़्यादा पसंद किया गया। 2019 में ये गड्डल कोंडा गणेश फिल्म में नजर आए। इस फिल्म का पहले टाइटल वाल्मीकि रखा गया था, लेकिन कई प्रोटेस्ट के चलते इस फिल्म का नाम बदल दिया गया। ये एक एक्शन थ्रिलर फिल्म थी। Varun Tej ने फिर से एक लीक से हटके फिल्म सेलेक्ट करी। फिल्म में इनका काफ़ी रफ लुक रखा गया था।
फिल्म ने अच्छी खासी कमाई करी और ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर सेमी हिट रही। पिछले काफ़ी समय से Varun Tej का करियर काफ़ी अच्छा चल रहा है। ये 2021 में गनी नाम की फिल्म में नजर आएंगे। ये एक स्पोर्ट ड्रामा फिल्म होगी और इसमें Varun Tej एक बॉक्सर का किरदार प्ले कर रहे हैं। फिल्म का क्लाइमैक्स शूट हो रहा है और इस फिल्म के लिए फॉरेन से बॉक्सर्स को बुलाया गया है। इसके अलावा ये अपनी much awaited movie F two fun and frustration के सीक्वल एफ थ्री में भी नजर आएंगे। बात करें इनके मैरिटल स्टेटस की तो ये फिलहाल अभी सिंगल हैं और पूरी तरह से अपने करियर पर फोकस किए हुए हैं। तो दोस्तों ये रहा Varun Tej पर हमारा एक डेडिकेटेड वीडियो। आपको Varun Tej कैसे लगते हैं नीचे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। साथ ही साथ नेक्स्ट अब आप किस एक्टर के बारे में जानना चाहते हैं ये भी नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक करें, कमेंट करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।